हेलो दोस्तों, मैं आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं ट्रेडिंग लैब चैनल पर। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे एक ऐसा स्टॉक जिसने जो है थर्सडे को ट्वेंटी परसेंट का अपर सर्किट लगाया और ये एक बहुत ही फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग स्टॉक है। और इस स्टॉक में आने वाले जो एक दो दिन में क्या व्यू है, इन्वेस्टमेंट पर्पस से क्या व्यू है, क्या ये मल्टी बैगर बन पाएगा, ये सारी चीज़ें हम दोस्तों इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। जब भी कोई स्टॉक ऐसा बिहेव करता है दोस्तों ट्वेंटी परसेंट अपर सर्किट, तो कहीं ना कहीं उसके अंदर कोई ना कोई क्षमता ज़रूर होती है, अगर वो पंटर स्टॉक नहीं है तो। ये दोस्तों इसका एनालिसिस मैंने किया और मुझे ये स्टॉक अच्छा लगा। तो मुझे मुझ में देखिए मेरे पास काफ़ी सारी क्वेरीज आती रहती है कि आप जो है इन्वेस्टमेंट पर्पस से भी कोई स्टॉक्स बताइए कीजिए, जो क्योंकि ट्रेडिंग से रिलेटेड बहुत सारी चीज़ें मैंने आपसे शेयर की है, लेकिन इन्वेस्टमेंट से रिलेटेड और जो है शॉर्ट टर्म होल्ड करना, जैसे एक दो महीने के लिए, और एक जो मोमेंटम स्टॉक में आया हुआ है उसको ग्रैस्प करना, उससे रिलेटेड भी कुछ बताइए। तो ये वीडियो एक्सक्लूसिवली उसी से रिलेटेड होने वाला है। मैं आपको न्यूज़ दिखा दूं दोस्तों, स्टॉक है NIIT। NIIT दोस्तों 19%, ऑलमोस्ट 20% का ये अपर सर्किट लग गया था क्लोजिंग होते होते, और इसके अंदर कंपनी ने share buyback करने की कही है। तो कंपनी के बोर्ड ने 24 दिसंबर 2020 को अप्रूव किया था 237 करोड़ का बायबैक प्रपोजल, जो कि था 240 रुपीज़ पर इक्विटी शेयर, 240 रुपीज़ पर इक्विटी शेयर का था। और इसका जो NIIT, NIIT आपको पता ही होगा, मैं आपको अभी बता ही दूंगा। NIIT आपको पता ही है दोस्तों, आप अगर कंप्यूटर फील्ड से हैं तो आपको पता ही होगा, NIIT आपको कंप्यूटर प्रोग्रामिंग रिलेटेड और ये सारे जो टेक्नोलॉजी रिलेटेड एजुकेशन प्रोवाइड करती है। तो यहाँ पे जैसे ये देखिए बाय बैक का जो है बाय बैक का जो रूट है इसने बताया, और कंपनी के बोर्ड ने डिसाइड किया था कि 237 करोड़ जो है अप्रूव किए और बाय बैक 240 रुपीज़ पे था। तो ये 19%, 19 से 20% तक ये स्टॉक जो है भाग गया। तो NIIT आप देखेंगे कि leading skill and talent development corporation है, जो कि आपका ग्लोबल इंडस्ट्री के लिए प्रोग्रामिंग, जो ग्लोबल इंडस्ट्री को, इंडिविजुअल को, इंस्टीट्यूशंस को प्रोग्रामिंग से रिलेटेड, और आप देख ही रहे हैं जैसे जैसे हमारी टेक्नोलॉजी इवॉल्व कर रही है आज की डेट में, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस ले लीजिए, चाहे ब्लॉकचेन ले लीजिए, चाहे आप कोई भी टेक्नोलॉजी ले लीजिए, आप जो normal web based programming language हो गई, एंड्रॉयड बेस्ड, हर चीज़ में ये ट्रेनिंग्स प्रोवाइड करती है और लीडिंग है दोस्तों। ये आज से नहीं है, ये 20 साल से एटलीस्ट प्रोवाइड कर रही है। तो यहाँ पे इस स्टॉक में काफ़ी ज़्यादा, देखिए अब मैं आपको ये इसका चार्ट दिखा देता हूँ। देखिए ये मेरे पास डेली का चार्ट है, डेली, और इसका अगर देखेंगे तो ये फॉर द पास्ट, अगर पास्ट मंथ का आप देखेंगे तो ये काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग यहाँ ट्रेंड में चल रहा था और ये इसने लो जो बनाया था, जब बिल्कुल लो बना था पिछले साल 74 का बना था जब कोविड से रिलेटेड सब स्टॉक गिर गए थे, और अभी इसने 211 का हाई बनाया था और तब से देखिए ये डाउन ही डाउन जा रहा था, एक दो तीन चार, और यहाँ पे थोड़ा सा रिट्रेसमेंट लिया और अब देखिए इसका आ ये वाली कैंडल थर्सडे की, तो देखिए थर्सडे की कैंडल ही सब कुछ बयान कर रही है। 141 पे ओपन हुआ, 165 का हाई बनाया और 15 मिनट का अगर आप चार्ट देखें तो देखिए यहाँ पे 15 मिनट के चार्ट में शुरू में ही इसने रैली दी 141 से 158 और यहाँ पे क्लोजिंग देते देते ये 165 पे आ गया। तो ये यहाँ पे अप, इसमें सर्किट लग गया था और होपफुली ये ओपन भी जो है ओपन भी अप ही होगा और 240 का जो शेयर प्राइस है उसको ये एडजस्ट करेगा, आ, उसको हज़म भी करेगा। तो 240 के आसपास ये बाय बैक हो रहा है और अभी 165 चल रहा है, तो एक अच्छी अपॉर्चुनिटी है इसमें मोमेंटम को कैच करने की। अब टिकर टेप पे अगर हम चलें तो एनआईआईटी की जो है काफ़ी ज़्यादा, देखिए आज की डेट में आपके पास जो अच्छा एनालिसिस अगर अच्छी साइट्स पे जैसे मार्केट मोजो है, टिकर टेप है, इन पे अवेलेबल है तो आपको खुद से जो है नंबर्स में क्रंचिंग करने की ज़रूरत नहीं पड़ती। तो ये देखिए ये बता रहा है आपको, प्रॉज बता रहा है इसके कि इंट्रिंसिक वैल्यू से नीचे चल रहा है। इंट्रिंसिक वैल्यू दोस्तों एज पर फंडामेंटल्स होती है, जो भी कंपनी के प्रॉफिट्स चल रहे हैं, सेल्स चल रही है, जो भी उसका प्राइस टू अर्निंग रेशियो चल रहा है, हर चीज़ को आ, से आ, जो है एक मॉडल बनाया जाता है और उस मॉडल से इसकी एक रियल वैल्यू निकाली जाती है। मार्केट में इमोशनल वैल्यू होती है, इसकी एक रैशनल यानी जो लॉजिकल प्राइस है इसकी बुक्स के अकॉर्डिंग, प्रॉफिट्स के अकॉर्डिंग वो, तो ये करंट प्राइस उसका नीचे चल रहा है मार्केट में 165। ये मानते हैं कि 165 जो है इंट्रिंसिक वैल्यू से नीचे चल रहा है और इस ये रिटर्न्स जो है वो एफडी से ज़्यादा जनरेट करके दे रहा है, डिविडेंट आपको अच्छा दे रहा है और ओवरबॉट भी अभी नहीं है। तो यहाँ पे अगर इसका प्राइस टू अर्निंग रेशियो देखेंगे, पी रेशियो तो 1.92 है, प्राइस टू बुक रेशियो 1.53 जो कि बिल्कुल ठीक है। डिविडेंड यील्ड भी इसकी देखिए 6% के आसपास की है और सेक्टर जो है कहीं ना कहीं नीचे जा रहा है, तो सेक्टर पे सेक्टर के अकॉर्डिंग जो है ये स्टॉक अच्छा परफॉर्म कर रहा है। और अगर आप यहाँ देखेंगे कि देखिए यहाँ जो एनालिस्ट हैं, जो मेन एनालिस्ट हैं वो इसको रिकमेंड कर रहे हैं बाय के लिए। और इसका अगर आप प्रॉफिट, इसका रेवेन्यू देखेंगे तो रेवेन्यू इसका देखिए अभी जो अभी जो पिछला F Y twenty nineteen twenty twenty है इसमें ये एटलीस्ट ऑलमोस्ट डबल हो गया 0.97 से 2.31। और इसका अगर आप प्रॉफिट देखेंगे तो ये पिछले बार 38.33% और इस बार चौदह सौ छत्तीस परसेंट one four three six percent up गया है। तो कहीं ना कहीं ये स्टॉक बहुत ही अच्छा है और ये ए ग्रुप की कैटेगरी में भी है। देखिए ये बता रहा है कि ए ग्रुप की कैटेगरी में है और बाय बैक हो रहा है, तो काफ़ी ज़्यादा इसमें जो है आपको एक अच्छा जो है मोमेंटम देखने को मिल सकता है। इसकी डिटेल्ड होल्डिंग्स डिटेल्ड होल्डिंग्स देखेंगे तो डिटेल्ड होल्डिंग्स भी आप इसकी चेक कर सकते हैं कि प्रमोटर के पास कितनी होल्डिंग है 34 परसेंट की, म्यूचुअल फंड के पास कितनी होल्डिंग है, और यहाँ एफआईआई फॉरेन इंस्टीट्यूशन के पास 23 परसेंट की है, रिटेलर्स के पास 30 परसेंट की है। तो प्रमोटर्स अपनी होल्डिंग्स देखिए यहाँ पे कहीं ना कहीं नाइनटीन से बढ़ा रहे हैं, कम तो की नहीं है, बढ़ा रहे हैं, तो ये एक अच्छी बात है दोस्तों। और ये दिखा रहा है आपको एफ I Is ने भी फॉरेन इंस्टीट्यूशनल होल्डिंग भी यहाँ पे इंक्रीज हुई है, और जो प्रमोटर्स ने जो अपने शेयर गिरवी भी इनसिग्निफिकेंट, बहुत ही कम उन्होंने अपने शेयर गिरवी रखे हैं। तो ये आपको कहीं ना कहीं दिखा रहा है कि एन आई I T आपके लिए एक बेस्ट स्टॉक है। अगर आप short term to short term एक सिनेरियो देख रहे हैं, आप देख रहे हैं कि एक से दो महीने आप होल्ड करके इसमें अच्छा रिटर्न बना लें इन्वेस्टमेंट पर्पज से, तो आप इसको जो है एक्यूमुलेट कर सकते हैं। एक्यूमुलेशन की स्ट्रैटेजी भी मैंने आपसे पहले शेयर की थी कि एक्यूमुलेट आप किसी स्टॉक को कैसे करते हैं, आपको डिप का वेट करना पड़ता है, लेकिन अभी ये मोमेंटम में ज़्यादा है, तो आप अगर इसको ट्रेड भी करना चाहते हैं इंट्राडे में तो वो भी कर सकते हैं। ट्रेडिंग के लिए आपको मैंने बताया था कहीं ना कहीं आपको जो है ना, देखिए कहीं ना कहीं आपको ऐसे सिनेरियो का वेट करना पड़ता है कि जहाँ पे बड़ी बड़ी कैंडल बनती हैं, फिर एक फ्लैग बनता है, फ्लैग के अंदर कैंडल्स में कंटेन्ड हो जाता है और फ्लैग का यहाँ ब्रेकआउट आता है, तो ये बुलिश कंटिन्यूएशन पैटर्न होता है। इसके बारे में मैं अलग से और आपको बताऊंगा बुलिश कंटिन्यूएशन पैटर्न्स को, यानी फ्लैग पैटर्न्स हो गया, रेक्टेंगल्स हो गया और पेनेंट हो गया, वेजेस हो गया, ट्राइंगल्स हो गया, इनको आप ट्रेड कैसे करते हो, ये सारी चीज़ें भी हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। लेकिन फ्लैग पैटर्न, कोई बुलिश कंटिन्यूएशन पैटर्न बनेगा तो आप इसे ट्रेड भी कर सकते हैं, नहीं तो इन्वेस्टमेंट पर्पसेस के लिए आपका एक से दो महीने की होल्डिंग कर, करके रखने के लिए भी अच्छा स्टॉक आपके लिए है। तो यहाँ पे दोस्तों, और एक पार्ट में कभी भी मत लगाइएगा, एक पार्ट में कभी भी मार्केट में मत लगाइएगा। अगर आपके आपने दस हज़ार रुपये मार्केट में लगाने हैं तो उसको at least four to five parts में ही एक्यूमुलेट कीजिएगा जब स्टॉक डिप करता है। ये एक अच्छी स्ट्रेटजी है, टाइम टाइम टेस्टेड स्ट्रेटजी है दोस्तों। तो ये दोस्तों एक अच्छा स्टॉक था। मेरे पास रिक्वेस्ट आती रहती है कि आप इन्वेस्टमेंट पर्पस से भी अच्छे स्टॉक्स निकाल के दीजिए। तो जब भी कोई मार्केट में अच्छा सिनेरियो बनता है, अच्छा कोई प्राइस, कोई चार्ट भी कुछ अच्छी चीज़ कह रहा होता है, कोई न्यूज़ भी अच्छी चीज़ कह रहा होता है, और इन दोनों का कॉन्फ्लुएंस हो रहा होता है, ये दोनों एक जगह मर्ज हो रही होती हैं, तो मैं वो चीज़ आपसे ज़रूर ज़रूर शेयर करता हूँ और आगे भी करता रहूँगा। वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा ताकि जो भी वीडियोज़ आएंगे उनकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले और आप उसका फ़ायदा उठा सकें। Thank you दोस्तों।